Hello students, welcome to the new lecture of this IUPAC nomenclature. आज बच्चों हम लोग बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे IUPAC Nomenclature। जैसा कि बच्चों प्रीवियस क्लास में एक इंट्रोली आपको बताया गया था कि हम कब नॉर्मल, कब आइसो और कब न्यू वर्ड यूज़ करते हैं। तो आज मैं आप लोगों से, जैसे पहले मैंने शो कर रखा है, longest chain rule डिस्कस करने वाला हूँ। बच्चे longest chain rule क्या होता है? जब भी आपके पास कोई भी कार्बन चेन गिवन होती है, आप देखिए यहाँ पे आपको एक कार्बन चेन अवेलेबल है। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स आज दूँगा longest chain rule को लेके। तो यहाँ देखिए बच्चों, लॉन्गेस्ट चेन क्या होता है? सबसे पहली बात है कि आप लॉन्गेस्ट चेन जो सेलेक्ट करते हैं वो लगातार होता है, कंटिन्यूस होता है। ये नहीं कि आप ऐसे काउंट कर रहे हैं वन टू थ्री फोर, तो ये कंटिन्यूस नहीं हुआ ना, वन टू थ्री, फिर ये कहाँ लिंकेज आपस में कोई, तो वन टू थ्री फोर ऐसे तो काउंट करना पहले ही भूल जाइए। कंटिन्यूस चेन का मतलब हुआ लगातार जाना, ठीक है ना। कंटिन्यूस चेन का मतलब हुआ लगातार जाना, इस तरीके से वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, एक ऊपर जा सकते हैं तो कंटिन्यूस हो सकता है, नीचे आएँगे तो कंटिन्यूस हो सकता है, ठीक है। लेकिन लॉन्गेस्ट चेन ढूंढना है तो आगे जाने पे तो साथ मिल रहा है हमें। तो कहने का मतलब हुआ बच्चों लॉन्गेस्ट चेन ये हुआ ना, one two three four five six and seven, सबसे लंबी चेन तो ये हुई। इसके अलावा अगर आपको कोई लॉन्गेस्ट चेन लग रही है, आप एक बार देखिए उसको, मेरे ख्याल से आपको यही लॉन्गेस्ट चेन नजर आएगी यहाँ पर। इसके अलावा जो दो चेन्स के साइड में आप ये देख रहे हैं बच्चों, ये जो हैं ये आपकी साइड चेन्स होती हैं। क्या होती हैं बच्चों? साइड चेन्स होती हैं, और ये आपकी मेन चेन होती है। आप कई बार इसको एक और नाम देते हो मेन चेन को, that is called students parent chain. Side chain को भी कई बार हम लोग एज अ सब्सटीट्यूएंट कहते हैं। आप देख सकते हैं लिखा है मैंने ऑलरेडी, क्या कहते हैं बच्चों? सब्सटीट्यूएंट्स कहते हैं। साइड में जो लिखा हुआ है इसको सब्सटीट्यूएंट कहा जाता है। तो ये हो गया पेरेंट चेन और मेन चेन। कई बार आप ऐसा देखेंगे स्टूडेंट्स कि आपको दो चेन मिलेगा और दोनों में आपको इक्वल लेंथ नजर आएगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपके सामने एक और एग्जाम्पल रख रहा हूं बच्चों लॉन्गेस्ट चेन का। आप भी देखते रहिएगा साथ साथ और वीडियो पे पूरा फोकस रखिएगा कि मैं किस तरीके से लॉन्गेस्ट चेन आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूं।
तो बिल्कुल कंसंट्रेशन बच्चों, लैग मत होने दीजिएगा अपना। यहाँ देखिए बच्चों, आपके माइंड में आएगा, यहाँ शुरू करते हैं, वन टू थ्री फोर, यानी चार ही कार्बन है, आगे तो और लंबी कार्बन चेन है तो छोड़े इसको, आगे बढ़िए, फोर फाइव सिक्स सेवन, सात कार्बन आ रहे हैं बच्चों, माइंड में रखिए सात कार्बन चेन आ रहे हैं। आगे बढ़ के देखते हैं ना, फोर के बाद फाइव सिक्स, चलिए इसको तो माइंड से हटा दिए ना, छः कार्बन है, सिक्स सेवन या सिक्स सेवन। तो बच्चों आप देखिए तो एक बार, इस वाली कार्बन चेन में सात हैं, इस वाले कार्बन चेन में सात हैं, कितनी साइड चेन है गिनिए तो, एक दो तीन चार, चार साइड चेन। कितनी बच्चों, चार साइड चेन्स है। अब उस प्रीवियस वाले पे चलिए जो कि हम लोगों ने सात पहले ही काउंट किया था, एक बार उस पे चलिए और देखते हैं कितने थे उस पे, ठीक है ना। एक बार देखिए, फोर फाइव सिक्स सेवन, ये रहा बच्चों सेवन, ये लॉन्गेस्ट चेन, इस पर भी सात कार्बन। एक बार साइड चेन काउंट कीजिए तो, साइड चेन जो यहाँ से निकली है, ये कोने से निकली, एक, ये पूरी एक ही तो है बच्चों, ये पूरी एक ही तो है। देखिए तो ये साइड से निकला हुआ, देखिए साइड से निकला हुआ ये पूरा एक ही तो है। तो कितना साइड चेन हुआ, दो साइड चेन हुआ, दो साइड चेन हुआ, लेस चेन हुआ। पिछले वाले में कितना था, चार था, तो उसी को लॉन्गेस्ट चेन लिया जाता है। अगर बच्चों दो चेन का इक्वल लेंथ होता है तो वो चेन सेलेक्ट करते हैं जिसमें कि maximum number of side chains होती हैं बच्चों। वो चेन लीजिए जिसमें maximum number of side chains हैं। तो सोचिए हमारे हिसाब से maximum number of side chains किसमें थी बच्चों, जो इससे पहले बना था उसमें कितनी साइड चेन थी, चार साइड चेन थी। देखते हैं बच्चों यहाँ पे दो चेन आपको दिखाई गई, उस प्रीवियस वाले में कितनी थी बच्चों, उस प्रीवियस वाले में सात थी, फाइव था ये, ये फाइव हुआ, ये सिक्स हुआ, ये सेवन हुआ, ये रहा स्ट्रेट चेन। कितनी साइड चेन, एक, ये निकलते देखिए ना, एक यहाँ निकल रहा है, एक यहाँ से निकल रहा है, एक यहाँ से निकल रहा है, एक यहाँ साइड साइड से निकाल के देखिए, दूसरी ये रही, तीसरी ये रही, चौथी ये रही, तो चार साइड चेन बच्चों। तो हम इसी को एज अ मेन चेन मानेंगे। तो ये हो गया आपका longest chain rule जो मैंने आप लोगों से आज डिस्कस किया है। लॉन्गेस्ट चेन पहली चीज़ कंटिन्यूस होनी चाहिए, जैसा कि मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ बच्चों कि कंटिन्यूस मतलब ऐसे देखिए, जैसे मैं यहाँ पे आपको लाइट के थ्रू दिखा रहा हूँ, एक दो तीन, तो आप ऐसे नहीं जा सकते, कंटिन्यूस नहीं हुआ, ये मत मान के चलिए। एक दो तीन चार पाँच छः, नीचे आ रहे हैं, ये कंटिन्यूस हुआ, लेकिन आप लॉन्गेस्ट चेन की तरफ जाइए। तो this is the rule For the longest chain students कि किस तरीके से हम लोग longest chain को सेलेक्ट करते हैं। या तो हमें डायरेक्ट longest chain मिल जाता है, या बच्चों longest chain कई बार दो दो मिलते हैं हमें, तो हमें उसको सेलेक्ट करना है जिसके पास number of side chain large रहेंगी बच्चों। तो ये रहा हमारा आज का रूल। इस रूल पे बेसिस पे हम लोग कुछ IUPAC Nomenclature भी करेंगे, लेकिन उसके लिए हमें लोएस्ट सेट रूल भी पढ़ना पड़ेगा बच्चों, ठीक है। I think यहाँ तक आप लोगों को क्लियर होगा स्टूडेंट्स।